अधिकार के लिए लड़ सके और एक मंच के नीचे वो आके अपने अधिकारों की रक्षा के लिए लड़ सके अधिकार के बात कर रही हैं आज आप सुंदर कपड़े पहने हुए हैं और आप अच्छी लग रही हैं और पहरे तो यह था कि कहा जाता कि डोल गवार सुद्पसुनारी यह सब ताड़न के अधिकारी तो आज इसकी आप सकता क्या है देखें दलित वर्ग जिसे हम कहते हैं स्च जो समाज है यह वो समाज है जो वर्षों से पिछड़ा रहा है अगर बाबा साहब ने जो अधिकार दिये समांता का अधिकार दिया यह उड़ी अधिकार का ही नतीजा है कि आज मैं आपके साहब ने बोल पा रहा है यह सुन्दर वस्तर पहन पा रही है जैसे आप कहरें सुन्दर लग रही है और आज इसकी क्या जरूरत है एक तपका एक वर्ग जो आज भी कहीं न कहीं एक हिंता का शिकार है उसको उपर उनको बराबर लेवल पे लाने के लिए इस तरह के प्रोग्राम इस तरफ की रैली इस सरकार को जताना बहुत जरूरी है कि हम भी है हमारा वजूद है हमें भी अधिकार चाहिए हमें भी समानता चाहिए लगे जहां पर किसी प्रसाशन तों के कार्याब में जाके देखिये वहां पर एक जाती की की अधार पर एक खास उनको तवज्जो दी जाती है और अगर यह समझ में आ जाए कि एक दलित वर का उंपलॉई है तो उसके साथ एक अलग तरीके का भैवार किया जाता है जो कही ना कहीं समानता को नहीं दिखाता है और यह कहीं ना कहीं इसको सही करने के जरूरत है इसलिए इस तरह की रैली का योजन होना बहुत जरूरी है ताकि सरकार को परसाशन को यह नॉलिज में हो कि हम भी है हमारे वजूद है हमें भी यहां पर समानता दी जाए अभी आप देख रहे हैं कि जो अंद्विस्वास है महीलाओं के अंदर बाबाओं के चक्क्र माया आती है अभी एक बा जाती है देखें जितना भी अंद्विश्वास है यह सर्मनुवाद की देन है और जो यह मनुस्मृति है जो अभी आपने शलो की यहां शुद्र लारी वाला कि मैं बिल्कुल इसमें कहीं न कहीं अडमिट करूंगे कि महिलाओं जो हैं इसकी स्थरफ जादा आकशित होती ह क्योंकि कहीं न कहीं आज भी हम मानसिक गुलाम हैं और मानसिक गुलामी से निजात पाना हमारे लिए बहुत जरूरी है इस अंद्विश्वास से निकलना हमारे लिए बहुत जरूरी है इसलिए मैं आपके चैनल की माध्यम से महिलाओं से अफिल करती हूँ कि हमें कम से कम बाबा सहब को पढ़ना चाहिए उनके विचारों को हमें अपनाना चाहिए और उनके विचारों को अपनाते हुए अंधिविश्वास से हमें दूर भागना चाहिए और मनु सुरिती का जाल है हमें ये तोड़ना होगा हमें शिक्षा की तरफ पढ़ना होगा हमें अपने लिए हम दूसरों के पास जाते हैं जिन्हें आप मनुवाद कह रहे हैं मैं जहां तक समझ रही हूँ कि आज बजलाव आ रहा है और ये बिल्कुल सही बात कहीं कि बच्चा पैता हमारे घर में होता है अपने घर से शुरू करनी होगी और अपने घर से शुरू करते हुए हमें दूसरों को समझाना होगा कि हमें इस ब्रहमित नहीं होना है हमें सिख्षा के स्तर पर आगे बढ़ते हुए बाबा साब को अपनाना है हमें बोध धरम को अपनाना है जो समानता की बात करता है क्योंकि बाबा साहब ने कहा था कि धरम वो है जो तर्प के अधार पर सही साबित हो अधर्वाइस जो अंधविश्वास है वो धरम नहीं है वो सिर्फ और सिर्फ भरम जाले